दोस्तो प्रक्रति में मौझूद हर जानवर के बारे में डीपली जान पाना इंसानों के लिए हमेशा से ही एक चुनौती रही है खास और पर जंगली जानवर तो हमेशा से ही अनप्रिडिक्टेबल रहे हैं जंगली जानवर कब एग्रिसिव हो जाएं ये कोई नहीं जानता इनका ये आकरमक वहवार हमें काफी नुकसान भी पहुचा सकता है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही एग्रिसिव जीव के बार में बताने वाले हैं जो पल भर में हमला कर देते हैं दोस्तो इस वीडियो को बनाने में काफी मेहनत लगी है आपको लाइक करने में केवल एक सेकंड लगेगा प्लीज दोस्तो लाइक जरूर कर दीजेगा आईए शुरू करते हैं तस्मानियन डेविल ये भैंकर जीव केवल आस्ट्रेलिया दूइप तस्मानिया में पाया जाता है ये जीव इस्तंधारी है और सबाओं से बहुत जल्दी अग्रिसिव हो जाता है यही वजह है कि इन्हें शैतान यानि की डेविल नाम से भी जाना जाता है आम तोर पर इनका शरीर एक कुत्ते के बराबर होता है तस्मानिया डेविल की विशेषता उनका नाटा और गटीला शरीर तीखी गंद और खाते समय ये घूता है इसके बड़े शरीर गर्दन के कारण इसकी काटने की शक्ती अपने वजन के हिसाब से किसी भी इस्तंदारी जीव से सबसे अधिक है इसका प्रयोगी मरे हुए जानवरों को खाने और इनसानों से चीज़े चोरी करने के लिए करता है खत्रा महसूस होने पर ये गुसे में आ जाता है और जोड़ जोड़ से चिलाने रगता है साथी आपको बता दूँ कि शिकार करने से पहले ये कुछ क्लावर टेक्निक का प्रयोग करते हैं ये अपने शिकार की तरफ धीरे धीरे बढ़ते हैं जिससे इनके शिकार को कोई अंदाजा भी नहीं लग पाता है कि ये उस पर अटैक करने वाला है और अचानक अपने खतरनाक जबडों से शिकार को पकड़ लेता है और वहीं के वहीं उनको चीर देता है दोस्तो जंगली सुवर मद यूरोप, उतरी अमेरिका और एशिया के कई छेतरों में पाए जाते हैं इनका वजन 75-100 गिलोग्राम तक होता है जंगली सुवर की सबसे बड़ी विशेषता इनके घुमाओदार शार्प दात होते हैं कुछ लोगों का तो ये भी मानना है कि ये दात इन जंगली सुवरों को भगवान का दिया हुआ वर्दान है जो इनके सर्फ डिफेंस में काफी मददगार होते हैं इनकी खाल बहुत मोटी होती है और इनके शरीर में जो थोड़े बहुत बाल होते हैं तो बहुत ही कड़े होते हैं इनके लंबे मूँ का आगे का निकला हुआ भाग यानि की थूथन आगे की ओर चप्टा रहता है जिसके अंदर मुलायम हड्डे का एक चक्र सा रहता है जो थूथन को कड़ा बनाया रखता है इसी थूथन के सहरे ये जमीन को खोट डालते हैं और भारी भारी पत्थरों को आसानी से उलड़ देते हैं इनके सुवने की शक्ति भी बहुत अच्छी होती है ये शिकार को जमीन के भीतरी सुवन लेते हैं और उसे अपना भोजन बना लेते हैं अनुबवी शिकारियों का कहना है कि जंगली सुवर का शिकार करना काफी खतरनाख हो सकता है इसलिए इन का शिकार दुनिया के सबसे खुंका शिकारी में से एक माना जाता है ये अफरीका में पाए जाने वाला सबसे खतरनाक जीव हैं ओढ़ारन के लिए साल、 2014 में इन हिप्पोपोटैमस ने नाइजीरियन स्कूली बच्चों की नाव पर भी अटाइक किया था जिससे 12 छात्रों की जान चली गई थी भोजन की तलाश ये भटकते हिप्पोपोटैमस अपने विशाल आकार और बड़े दातों से किसी भी जीव पर हमला कर देते हैं इनके शरीर का इतना बड़ा आकार होने के बावजूद ये एक समय में 20 मिल की दौर लगा सकते हैं दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे कि हमारी इस लिस्ट में हमने एक बफैलो को क्यों शामिल किया है तो दोस्तों मैं आपको ये बता दूँ कि अफरीका में पाये जाने वाले ये जानवर काली मौत के नाम से भी जाना जाता है इसका सर छोटा, कान गटाओ दार और इसका शरीर काले रंका होता है ये जानवर 5 फिट उंचे जानवर हैं जिनकी सिंग जड़ के पास काफी चौड़ी होती है और जो पहले नीचे की ओर जुख कर पीछे की ओर जाते जाते उपर की ओर मुर जाती है ये खुली पहाडी और जाडी में भरे हुए जंगलों में पानी और कीचण के आसपास रहना पसंद करते हैं इस जाती की भैस बहुत ताकतवर होती है और इन्हें सींग और बाग तक असानी से नहीं मार पाते हैं इनका हमला बहुत ही खतरनाक होता है ये जानवर सबसे ज़्यादा मनुशे पर घातक हमला करते हैं एक नॉर्मल भैंसा दिखने के कारण आप इसके अटैक का अंदाजा भी नहीं लगा सकते लेकिन मैं आपको बता दूँ कि ये अपने सींगों से इनसानों की जान तक ले लेते हैं दोस्तों ये उत्री कुरेशिया और उत्री अमेरिका में पाए जाने वाले एक भालू है इसे उत्री अमेरिका ली भालू कहा जाता है क्योंकि इसका रंग भूरा होता है ये जीवों के मासा हार वर्ग में सबसे विशाल का सदिस्वे में से एक है इससे बड़ा केवल ध्रूविय भालू यानि पोलर बियर ही होता है दोस्तों हला कि मज़दार और शान्त होते हैं लेकिन खत्रा मैसूस होने पर ये भालू काफी आकर्मक हो जाते हैं अपने पंजों से ये इंसानी शरीर को जख्मी कर उसे चीर देते हैं इसके इलावा ये अपने शिकार को तलपा तलपा कर मारते हैं शिकार के घायल होने पर ये उससे सीधे सीधे खाना शुरू कर देते हैं अलाकि ये देखने में काफी सुन्दर होते हैं पर ये अपने और अपने बच्चों को खत्रे में देखकर खतरनाक और अग्रेसिव रूप में आ जाते हैं दोस्तों इस वीडियो को बनाने में काफी मेनत लगी है अगर आप सच में सब्सक्राइब कीमना चले जाओगे तो मेरी मेनत खराब हो जाएगी और आपका सपोर मुझे कैसे मिल पाएगा इसलिए प्लीज दोस्तों चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लेना Amazon Rainforest हमारे धरती पर मौजूद सबसे बड़ा जंगल है इसका अकार इतना बड़ा है कि ये एक या फिट दो नहीं बलकि पूरे आठ देशों में फैला हुआ है यहाँ पर मौजूद पेड इतने लंबे और घने हैं कि सूरज की रोश्णी को भी जमीन तक पहुँशने नहीं देते और जब भी यहाँ कभी बारिश होती है तो उसे दस मिनट से भी जादा का समय लग जाता है उसे नीचे पहुँशने में इसके इलावा भी यहाँ पर अक्सर लोगों को ऐसी चीज़े मिलती रहती है जो इंसान की समझ से एकदम पड़े है रिसर्चर्स का तो ऐसा भी कहना है कि इंसान एमिजॉन के जंगल से ज़्यादा तो मार्स के बारे में जानता है तो चलिए दोस्तों एक नजर डालते हैं एमिजॉन में छुपे कुछ ऐसे ही रहस पर जिनने लोगों द्वारा जाने अंजाने में ढून लिया गया लेकिन दोस्तों इस वीडियो को बनाने में बहुत ही मेहनत लगी है आपको लाइक करने में किवर एक सेकंड लगेगा दोस्तों लाइक जरूर कर दीजेगा आये शुरू करते हैं धर्ती पर मौजूद नदी ठीक वैसे ही है जैसे शरीर में बहने वाला खून इसके बिना जीवन की कलपना ही नहीं की जा सकती लेकिन अमेजॉन की जंगलों में खोजी गई इस नदी को धर्ती का नर कहना गलत नहीं होगा क्योंकि जैसे ही कोई जीव इसके संपर्क में आता है तो उसे काफी दरनाक मौत मिलती है एंडरस उजो नाम केस जियो साइंटिस को बच्पन में इनके दादा एक ऐसी जालेवा नदी के बारे में बताया करते थे जिसका पानी हमेशा उबलता रहता था फिर बड़े होने के बाद इनोंने नदी को धून निकालने का फैसला किया पहले तो सबको उनकी बाते मनगणत लगने लगी और किसी ने भी इन पर यकीन नहीं किया लेकिन 2011 में एंटिसन ने इस नदी को धून कर अपने साथियों को हैरान कर डाला उनका कहना है कि इस नदी का तापमान पूरा साल 80-100 डिगरी तक रहता है जो कि इतना ज़ादा है कि कोई भी चीज इसमें गिरते ही मिंटों के अंदर राक में तबदील हो जाती है वैसे तो ऐसा तब होता है जब किसी नदी के आसपास कोई जौला मुखी मौजूद हो लेकिन हैरानी की बात है कि इस नदी के दूर दूर तक ऐसा कोई भी जौला मुखी है ही नहीं रिसर्चर्स इस बात से भी हैरान है क्योंकि इस नदी के इलावा धर्ती की किसी कोने पर ऐसी कोई नदी देखी ही नहीं गई और व्यग्यानी नजरी से तो ये मुम्किन ही नहीं है अन्नोन बर्ड इस पक्षी को हाल ही में अमेजॉन के जंगलों में ढूना गया है अब आप पूछेंगी ये कौन सा पक्षी है हमें तो कुछ नजरी नहीं आया तो यही तो खासियत है इस पक्षी की ये खुद को छुपाने की कला में बड़ा माहिर है इस बर्ड को जाना जाता है पोटू के नाम से जिसे आज तक बहुती कम लोगों द्वारा देखा गया है क्योंकि ये रात के समय में ही निकलना पसंद करते हैं और सारा दिन ऐसे ही किसी टहनी के उपर बिना हिले डुले और पलक जबकाए कई घंटों तक ऐसे ही बैठे रहते हैं जिने देखकर ऐसा लगता है कि मानू ये इस पेड़ का कोई भाग ही हो फिलाल तो इस बर्ड के बारे में कुछ खास जानकारी नहीं है लेकिन इसकी आखे समय समय पर अपना रंग बदलती रहती है जहां दिन में ये डार्क यलो होती है वही रात आते आते ही इनका रंग औरेंज या रेड हो जाता है इनका शिकार करने का तरीका भी काफी अलग है जिसके लिए इनको जादा दुन नहीं जाना पड़ता है बलकि अराम से एक ही जगे पर बैट कर अपना बड़ा सा मुझ खोल लेते हैं और फिर कीट पतंगे अपने आप इसके मुझ के अंदर चले जाए